नमस्कार, मैं pradyumn tiwari आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ। मित्रों, चार ग्रहों की युति का फल जानने के क्रम में आज हम बात करेंगे कि सूर्य, मंगल, शुक्र और केतु की युति का क्या फल होगा। मित्रों, यदि आपकी kundli में किसी भी भाव में, किसी भी राशि में सूर्य, मंगल, शुक्र और केतु एक साथ बैठे हों तो क्या फल होगा, आइए हम जान लेते हैं। मित्रों, यदि आपकी kundli में सूर्य, मंगल, शुक्र और केतु की युति हो, यानी कि आपकी janma patrika में सूर्य, मंगल, शुक्र और केतु एक साथ एक ही भाव में बैठे हों, तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति बुद्धिमान और श्रेष्ठ पुरुषोचित वचन बोलने वाला होगा। यानी कि ऐसा व्यक्ति विद्वानों की तरह बात करने वाला होता है। ऐसे लोग अपनी बातों को इस तरह से प्रस्तुत करते हैं कि जैसे ये बहुत बड़े विद्वान हैं, बहुत बड़े विचारक हैं। कई बार ऐसे लोग अच्छे सलाहकार भी होते हैं, लोगों को सलाह देने का काम करते हैं। ऐसे लोग बोलने में माहिर होते हैं और ये लोग वरिष्ठ लोगों के जैसे, यानी कि बहुत बड़े लोगों के जैसे व्यवहार करने वाले होते हैं और कई बार समाज के लोग इनको बहुत बड़ा मानते भी हैं। ऐसे व्यक्ति धन संग्रह करने में निपुण होते हैं, यानी कि ये हमेशा किसी भी तरह से धन इकट्ठा करने की, पैसे इकट्ठा करने की कोशिश करते हैं। ये लोग कार्यकुशल होते हैं, यानी कि अपने काम में माहिर होते हैं। ये लोग अपने परिवार में श्रेष्ठ होते हैं, यानी कि इनके परिवार के और इनके कुटुंब के लोग इनका सम्मान करते हैं और ये अपने परिवार में मुखिया बने रहते हैं। कई बार ऐसे लोग बहुत छोटी उम्र के भी रहते हैं, लेकिन परिवार के सारे डिसीजन इनसे पूछ कर के लिए जाते हैं। ऐसे लोग शत्रुहंता होते हैं, यानी कि अपनी बुद्धि से या अपने बल से, किसी भी तरह से, कूटनीति से या जैसे भी अपने शत्रुओं को परास्त करते हैं, अपने विरोधियों को ख़त्म करने का काम करते हैं। ये लोग थोड़े जल्दबाज प्रवृत्ति के भी होते हैं और कई बार जल्दबाजी में गलत निर्णय लेकर के अपना नुकसान भी कर लेते हैं। ये लोग अविवेकी भी होते हैं। अविवेकी का मतलब है कि अपने विवेक का सही इस्तेमाल नहीं करते हैं, अपनी बुद्धि का सही इस्तेमाल नहीं करते हैं। कई बार दूसरों की गलत सलाह मान करके, यानी कि दूसरों की बातों में आ करके अपना ही नुकसान कर लेते हैं, या फिर दूसरों की बातों में जल्दी से आ जाते हैं।
ऐसे लोग क्रोधी स्वभाव के होते हैं, चिड़चिड़े स्वभाव के होते हैं। इनको किसी भी बात पर क्षणिक क्रोध आता है। ये लोग नौकरी आदि करने वाले होते हैं और इनको अपने कार्य क्षेत्र में थोड़ी परेशानी भी होती है। अपने कार्य क्षेत्र में या तो फिर इनको अपने कामों का श्रेय नहीं मिलता है, यानी कि काम ये करते हैं और नाम किसी और का होता है, या तो फिर अपने साथ में काम करने वालों से इनके मतभेद होते रहते हैं, या फिर अपने बॉस से या अपने वरिष्ठ अधिकारियों से मतभेद होते रहते हैं, या फिर कई बार इनको सरकारी नौकरी आदि में ट्रांसफ़र आदि का बहुत सामना करना पड़ता है। इनका काम लगातार बदलता रहता है, काम स्थायी नहीं हो पाता है। इन लोगों का आत्मविश्वास भी थोड़ा कमज़ोर रहता है, यानी कि सेल्फ कॉन्फिडेंस इनके अंदर थोड़ा कम होता है। कई बार नई जगह जाने में अथवा किसी नए व्यक्ति से मिलने में इनको अंदर ही अंदर बहुत ज़्यादा डर लगता रहता है, या फिर कोई नया काम शुरू करने में इनको डर लगता रहता है कि होगा कि नहीं होगा। इस तरह से ये मन में परेशान रहते हैं। ये लोग थोड़े जटिल स्वभाव के भी होते हैं। जटिल स्वभाव का मतलब है कि इनको समझ पाना थोड़ा मुश्किल होता है। कई बार ये अपने मन में ही परेशान रहते हैं, किसी को बताते नहीं हैं, अंदर ही अंदर कुछ चिंता करते रहते हैं, या फिर कई बार ये कुछ प्लानिंग करना चाहते हैं तो वो प्लानिंग भी मन में ही करते रहते हैं, किसी से सलाह नहीं करते हैं। ये थोड़े जटिल स्वभाव के होते हैं और मूडी भी होते हैं। अचानक से इनका किसी चीज़ का मन बन गया तो फिर तुरंत करने की सोचते हैं और जल्दबाज तो होते ही हैं। मूड इनका स्विंग होता है, अचानक से कोई चीज़ को करने की कोशिश करते हैं। इन लोगों की फेस वैल्यू भी कम होती है। फेस वैल्यू का कम होने का मतलब है कि समाज में थोड़ी सम्मान को क्षति भी पहुंचती है, समाज में सम्मान थोड़ा कम होता है। और कई बार कोई काम बनने जा रहा है तो जो व्यक्ति उस काम को कर रहा है उसको पता चलता है कि इनका काम है, तो वो कहता है कि नहीं, उनका नहीं करेंगे। तो इस तरह से इनकी समाज में फेस वैल्यू कम होती है और इनको अपने परिवार का सुख सहयोग भी कम मिल पाता है। कई बार ऐसे लोग पढ़ाई लिखाई के लिए अथवा नौकरी आदि, व्यापार आदि के लिए घर से दूर चले जाते हैं, इस कारण से अपने घर परिवार का सुख सहयोग नहीं मिल पाता है। और कई बार घर परिवार के लोग ही इनसे सहयोग की अपेक्षा रखते हैं। इन लोगों को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं भी होती हैं। कई बार पेट से संबंधित, हड्डियों से संबंधित अथवा नसों से संबंधित रोग होते हैं। इन लोगों को शरीर में नसों से संबंधित दर्द आदि, नसों में खिंचाव आदि की समस्या होती है और कभी-कभी गुप्तांगों से संबंधित भी रोग होते हैं।
इन लोगों को आर्थिक परेशानी भी होती है, पैसे कमाने में थोड़ी सी परेशानी होती है और इनका धन बहुत ज़्यादा खर्च होता है। कई बार इनका पैसा व्यर्थ में भी बर्बाद होता है, यानी कि फालतू की चीज़ों में ही खर्च हो जाता है। और कई बार इनका पैसा कहीं पर फंस भी जाता है कि जैसे इन्होंने किसी को उधार दिया, अब उससे ले ही नहीं पा रहे हैं, या फिर कोई काम करने के लिए किसी को पैसा दिया था, फिर वो पैसा लौटा ही नहीं, तो इस तरह से इनका पैसा फंस भी जाता है। इन लोगों को अपने आसपास के लोगों से, अपने करीबी लोगों से नुकसान भी होता है। कई बार इनको अपने बहुत ज़्यादा विश्वास पात्र व्यक्ति से भी धोखा मिल जाता है। इन लोगों को यदि किसी को पैसा देना हो अथवा किसी के साथ में व्यापार करना हो तो उसमें बहुत सतर्क रहना चाहिए। कई बार ये लोग नौकरी आदि में अपने साथ में काम करने वालों के कारण भी इनको नुकसान होता है कि साथ में काम करने वाले किसी व्यक्ति ने कोई सलाह दी कि बॉस से जाके ऐसा कह दो, तो ये जाके कह दिए, फिर ये फंस गए, तो इस तरह से इनको परेशानी होती है। ये लोग थोड़े अति कामुक प्रवृत्ति के भी होते हैं, शरीर की थोड़ा सा ज़्यादा चाह होती है, कई बार अति सुख की चाह भी रखते हैं, इस कारण से भी परेशानी होती है। लेकिन सूर्य, मंगल, शुक्र और केतु की युति kundli में किसी भी भाव में हो, ये सामान्य फल देने वाली है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति को धर्म से जुड़े रहना चाहिए और देवी भगवती दुर्गा जी की उपासना करनी चाहिए और किसी भी काम को मन लगा करके लगातार करना चाहिए, निश्चित रूप से सफलता मिलेगी।
मित्रों, आज हमने जाना कि सूर्य, मंगल, शुक्र और केतु की युति का क्या फल होगा। आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ कि ये जानकारी आपके लिए सहायक होगी। नमस्कार।